हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग मेदु वड़ा बनाएँगे जो खाने में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट बनते हैं। देखिए, ये मैंने सफ़ेद वाली उड़द की दाल ली है। इसे मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। अब हमने इसका एक पेस्ट तैयार कर लिया है। ग्राइंडर जार के अंदर हम लोगों ने इसका थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक पेस्ट बना लिया है। पाँच से सात मिनट के लिए हम लोग इसे अच्छे से फेंट लेंगे, क्योंकि फेंटने के बाद ही हमारे वड़ा काफ़ी टेस्टी और सॉफ्ट बनेंगे अंदर से एकदम। दाल को हमें अच्छे से फेंट लेना है, उसी के बाद ही हम लोगों को मेदु वड़ा बनाना है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जिसमें आधा चम्मच जीरा, दो से तीन हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ धनिया, नमक स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच हींग डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे, दाल को हमें अच्छे से फेंटना है, फेंटने के बाद ही बनाना है, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएँगे। अगर फेंटने में कोई दिक्कत है तो आप लोग इसमें हल्का सा मीठा सोडा भी डाल के बना सकते हैं। देखिए, अब हम देखते हैं हमारी दाल अच्छे से फिटी है या नहीं। थोड़ा सा बैटर लेंगे हम लोग, इस तरीके से पानी में डाल के देखेंगे। देखिए, ये ऊपर तैरने लग गया है, तो इसका मतलब हमारी दाल अच्छे से फिट चुकी है। अगर ये पिट्ठी नीचे रह जाएगी तो हम दाल को दो से तीन मिनट के लिए और फेंटेंगे, क्योंकि फेंटने के बाद ही वड़ा काफ़ी सॉफ्ट बनेगा। इस तरीके से हम लोग एक कटोरी ले लेंगे, उसके ऊपर इस तरीके से हम लोग एक कपड़ा ले लेंगे। कोई भी कपड़ा ले सकते हैं आप बनाने के लिए इसे। अब हम इसमें हल्का सा पानी लगाएँगे। कपड़े को मैंने पहले से ही गीला कर लिया था। अब हम इसमें इस तरीके से बैटर रखेंगे। बड़ा बड़े ही आसानी से घर पे बन जाते हैं और ये काफ़ी टेस्टी और स्वादिष्ट भी लगते हैं खाने में। इस तरीके से हम लोग इसे फैला लेंगे। बीच में हम हल्का सा होल कर देंगे इसके अंदर इस तरीके से, ये देखिए। चलिए अब हम लोग हमारे वड़े तलते हैं। तेल गरम हो चुका है हमारा। गैस की फ्लेम हम लोग मीडियम रख के ही हमारे बड़े को बनाएँगे। देखिए फ्रेंड्स, ये ऊपर तैरने लग चुका है। इसी तरीके से हम लोग हमारे वड़े डालते जाएँगे। बड़े बड़े ही आसानी से घर पे बन जाते हैं। इस तरीके से हम लोग इसके अंदर होल कर देंगे और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हम लोग हमारे बड़े बनाएँगे ताकि ये अंदर से भी अच्छे से पक जाएँ।
ये देखिए फ्रेंड्स गर्मा गर्म बड़े हमारे बन के एकदम तैयार हो जाएँगे। देखिए हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं हमारे बड़े। मीडियम फ्लेम पे ही हमें इन्हें बनाना है। देखिए, बड़े बन के हमारे एकदम तैयार हैं, ये अच्छे से सिक चुके हैं। चलिए अब हम लोग इन्हें सर्व करते हैं। इसी तरीके से हम लोग हमारे सारे बड़े बना लेंगे। ये बड़े खाने में काफ़ी अधिक टेस्टी और स्वादिष्ट लगते हैं, सबको काफ़ी पसंद आते हैं। फ्रेंड्स, मेदु बड़ा South Indian की काफ़ी फ़ेमस डिश होती है। ये लोगों को काफ़ी पसंद आती है और ये खाने में भी काफ़ी अधिक टेस्टी और स्वादिष्ट लगते हैं। मेदु बड़ा को आप लोग पहले से भी बना के रख सकते हैं। ये खाने में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट लगते हैं। चलिए अब हम लोग इसे सर्व करते हैं। देखिए, आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपको मेदु बड़ा की रेसिपी कैसी लगी। गर्मा गर्म मेदु बड़ा हमारे बनके एकदम तैयार है।